हा मित्रो, आ मरी वाडा सूर्ती इदड़ा ना थी, परंतु फराड तरीके खाई शकाई ने, एवा पोचा-पोचा जाडीदार एवा फराडी इदड़ा छे, उपवास करता होई ने, त्यारे आवा गरम-गरम स्वादिष्ट इदड़ा जो खावा मड़ी जाई ने, तो पे मारा कीचन मा आप सवनू स्वागत छे, आ मखाणा छे, कि जी हेल्दी हो आनी साथे-साथे फराड मा पर खाई शकाई छे, आ मखाणा तमने करियाणाने त्यांती आसानी थी मली जाशे, तो ननी पैनमा लईने एने ड्राइ रोस्ट करी ले वाना छे, तो गेस नी फ्लेम म मिडियम राखी शू, औने 4-5 मिनित मा आ मखाणा सरस क्रंजी थाई जशे, आरी ते चेक करी ले वाना, तो हवे ग्यास बन करी देशू, औने एने ठंडा थवा देए, हवे मिक्सर जार मा एक कप मोरिया राइस, एटले के सामा राइस लेशू, कि जे तमे उपवास मा सको छो, 3 टेबल्स्पून साबू दाना लईशू, औने त्यार बाद रोस्ट करेला मखाणा जे छे अते उमेरी दईए, औने जीनो रवो हई ने, आपड़ ए टाइपनों क्रोस करी लेवानू छे, औने एने मिक्सिंग बावल मा लईए, इदला खाती वक्ते कोरा कोरा ना लगे, एटला माटे ब्याट अबल्स्पून तेलनू मौन, औने ब्याट अबल्स्पून गट अने साधारन खटाश होई ने, एवु दाही उमेरी शू, गट होई एवु दाही लेजो, औने तमार उदाही जो पातडू होई ने, तो थोड़ू वधार लेजो, औने पातड अर्धो कप लाईये तो आर इते बीजो कप पन उमेरी दितुछे एटले के अर्धो कप बेवार एटले के टोटल एक कप पाणी उमेरी दितुछे और इतनु मिस्रण तयार करीने धाकीने पांत्ती छो कल्लाकेने रेश्ट आपीशु छो कल्लाक बाद आपणे जोई लाईये तो लोट सरस रीते पलडी गया छे तो हवे एने पेला आ रीते हलावी लाईये अने त्यार बाद मसाला करीशु वो उच्छा मसाला मा तयार थाई जशे करण के आ फराडी इदडा छे तो मसाला मा लीला मर्चानी पेश्ट उमेरीशु तो एक तीसपुंधी थोड़ू अधारे लगिये अने व्रतनो मीठु छे अने एक इच आदुना टुकडाने छेणी ने उमेरीए अने आ रेसीपी ना अंत सुधी मा तमे व्रतमा जे इंग्रेडियेंट नई खाता हो ने व्रतमा एने स्कीप कर जो अने आ मिष्रण तैयार करवा मा महरे कोई एक्स्ट्रा पाणी एड करवानी जरून न थी पड़ी तो आ इदलानु मिष्रण हवे एक दम रेडी छे अवे आ स्टेज पर तमारे इदलानी थाडी ने ओयल थी क्रीस करी लेवानी अने विजी बाजू डोकडियू पन ग्यास पर घरम करवा चोककस पने याद राखी ने मुकी देवानू अने एक टीस्पून इनो उमेरियो छे अने एक्टिवेट करवा माटे एक टेबलस्पून पाणी उमेरिने एककत दिसामा हलावी लेवानू अने त्यार बाद एने आपणे डोकडानी जे थाड़ी ग्रीस करीली दीचे ओईल थी एमा उमेरिये अने उपर मरी पाउडर स्प्रिंकल करीशू अने त्यार बाद अगाउथी गरम करवाट ढोकडियू ग्यास पर जे मुकियू छे एना उपर मुकिने मिडियम फ्लेम पर आपणे बार्ती तेर मिनिट सुदी आ इदड़ाने थवा दईये हवे इदड़ानी थाड़ी थाई गई छे तो बार काड़ी लिदी छे अने जुओ थाड़ी नी उपर सुदी इदड़ा फूली ने आवी गया छे तमें जोई शको छो तो हवे आपणे एना माटे वगर तयार करीशू गरम गरम पुचा पुचा वराणी करता इदड़ा सरस्त तयार थाई गया छे तो वगर माटे तड़का पान माँ आपणे त्रण थी चार चमची तेल लईशू तेल गरम थाई एटले बैटी स्पुन सफे तल त्रण आखा लीला मर्चा कट करी न उमेर शू औने फ्रेश कड़ी पत्ता एड़ करी शू औने आ वगर एड़ करी एटो इदड़ा पर एन चप्पू पन केटला अंदर सुधी जाई छे एटले के खिल्या पन खूब छे तो हवे तैयार करेल वगर उमेरिये औने तमे वरत मा कोई नवी वानगी बनावता हने तो मने कॉमेंट बोक्स मा जरूर्थी जणाव जो औने तमे रसोई कड़ा कोनी पासे थी सीख्या एट पन लग जो हवे थोड़ी चौप करेली कोतमीर अने सुका कोप्रानी छीन थी गार्निश करीशू तमे फ्रेश कोकोनट पन लई शको मारी बासे सुका कोप्रानी छीन रेडी हती इटले मैं सुकू कोप्रू लिदू छे अने इधड़ा किटला स्पांजी थाया छे ने खूप त्यांती जोजो जोईनेज खावानों मन्त है जाई एटला सरस आई इधड़ा बन्या छे वाउ किटला सरस खीली ने फुली गया छे जूओ अने स्पांजी छे एकदम कांटा चमची थी लोने तो ख्याला उसे किटला सौफ पंठ है छे तो हवे सर्विंग करीशू अपड़े आथाया आपड़ा गरम गरम नरम नरम जाड़ी दार टेस्टी एवा एक की नजरे जुओने तो सुर्थी मरीवाड़ा सफेद इधड़ा ज लागे एवा फराड़ी इधड़ा के जहने ग्रीन चटनी साथे साव करीशू अने आ चटनी मां में थोड़ी कोथमीर आदू लिम्बू अने लिलू मर्चू तथा व्रतनो मिठू बेथी त्रण आइस क्यूब अने त्रण नंग आ तयार करेला इधड़ा उमेरीने क्रस करीली दीछे और तमने जो रेसिपी गम है तो वीडियो ने लाइक और शेर जरूर्थी कर जो और एक कॉमेंट जरूर्थी लग जो और मड़ता रही शू आवी जे एक नवी रेसिपी साथ है त्यां सुदी तम्हें तमारू और तमारा परिवार नू चक्कस पने द्यान राग जो और आ